नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है सात अक्टूबर शुक्रवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। सबसे पहले एक नज़र डालते हैं आज के हेडलाइंस पर। राजस्थान में कृषि विभाग चलाएगा खाद बीज जांच अभियान। शरद पूर्णिमा रविवार को चंद्रमा करेगा अमृत वर्षा। पीस मैराथन में दौड़े सीकर के 400 स्टूडेंट। राष्ट्रीय मेला दशहरा शुरू, लेकिन मुख्य कार्यक्रम के कलाकार तय नहीं। और निजी अस्पतालों को चिरंजीवी योजना के लिए बनानी होगी हेल्प डेस्क। और अब खबरें विस्तार से। बुआई सीजन में हर बार नकली उर्वरक और बीज की मार झेल रहे किसानों के लिए अच्छी खबर है। रबी सीजन में किसानों को नुकसान की मार से बचाने के लिए राजस्थान कृषि विभाग विशेष जांच अभियान चलाएगा। अभियान में पैकिंग के अलावा खुले में बिकने वाले खाद बीज को लेकर विशेष निगरानी की जाएगी। इसके लिए टीम का गठन किया गया है। संदेह होने पर कोई भी किसान टीम के जरिए बीज और कीटनाशी उर्वरक की गुणवत्ता की जांच करवा सकेगा। ध्रुव योग, उत्तरा भाद्रपद, रेवती नक्षत्र, सर्वार्थ सिद्धि, राजयोग सहित अन्य योग संयोगों में अश्विनी पूर्णिमा रविवार को शरद पूर्णिमा के रूप में मनेगी। इस मौके पर चंद्रमा तेज धवल रोशनी के साथ सोलह कलाओं से परिपूर्ण रहेगा। ठाकुर जी को श्वेत पोशाक धारण करवाने के साथ ही रात्रि में खीर बनाकर चंद्रमा के प्रकाश में रखकर अर्धरात्रि में भोग लगेगा। राजधानी में अनुमान के मुताबिक 5000 लीटर से अधिक दूध की खीर बनाकर वितरित होगी। गोविंद देव जी मंदिर में शाम सात से सवा सात बजे तक विशेष झांकी सजेगी। गलता सहित अन्य तीर्थ में कार्तिक स्नान करने की शुरुआत होगी। सीकर में चल रहे गांधी वीक में शुक्रवार को पीस मैराथन का आयोजन हुआ। सीकर के प्राइवेट और गवर्नमेंट school के 400 स्टूडेंट्स शामिल हुए। मैराथन सुबह सात बजे सीकर के एसके school के खेल ग्राउंड से शुरू होकर station road, Jat Bazar, city dispensary number दो पर होते हुए वापस खेल ग्राउंड पहुंची। एडीएम रतन कुमार ने बताया कि ऐसे आयोजनों से राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के सिद्धांतों और उनके विचारों का प्रचार प्रसार होगा। कोटा में 20 दिन से ज़्यादा तक चलने वाला राष्ट्रीय मेला दशहरा शुरू हो चुका है। मेले में आयोजित होने वाले सांस्कृतिक कार्यक्रम भी शुक्रवार शाम से शुरू हो जाएंगे। शुक्रवार को अटल कवि सम्मेलन होगा। मेले में 20 दिन चलने वाले कई कार्यक्रमों में से प्रमुख कार्यक्रमों के कलाकार अभी तक मेला समिति तय नहीं कर पाई है। ये स्थिति तब है जब खुद यूडीएच मंत्री शांति धारीवाल ने निगम के अधिकारियों को कलाकार फाइनल करने के निर्देश दिए थे। चिरंजीवी से जुड़ी जानकारी देने के लिए निजी अस्पतालों को भी अब हेल्प डेस्क स्थापित करना होगा। इस पर चिरंजीवी योजना के तहत कैसे मरीज का फ्री इलाज किया जा सकता है, इसके बारे में मरीजों को बताना होगा। वहीं अस्पताल में उपलब्ध इलाज के पैकेजेस की जानकारी देकर मरीज और उसके परिजन की पूरी सहायता करनी होगी। Rajasthan state health assurance agency ने सभी निजी अस्पतालों को निर्देश दिए हैं कि वो अस्पताल में रिसेप्शन पर ही एक हेल्प डेस्क स्थापित करे और फ्री इलाज की सुविधा उपलब्ध करवाए।
राजस्थान सरकार की बॉन्ड नीति के विरोध में उतरे रेजिडेंट डॉक्टर्स का जाट के बैनर तले आंदोलन आज पाँचवें दिन भी जारी है। रेजिडेंट्स के कार्य बहिष्कार पर चले जाने से प्रदेश के सबसे बड़े SMS HOSPITAL सहित अन्य सरकारी अस्पतालों की व्यवस्थाएँ चरमराने लगी है। अस्पतालों में भर्ती मरीज अब रेजिडेंट्स के भरोसे नहीं, बल्कि अब सिर्फ नर्सिंग स्टाफ के भरोसे रह गए हैं। ऐसे में वार्ड में भर्ती मरीजों को संभालने के लिए कोई रेजिडेंट डॉक्टर्स उपलब्ध नहीं हैं। वहीं सीनियर डॉक्टर वार्डों में समय समय पर राउंड कर रहे हैं। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि लोकतंत्र के खतरे में होने और सांप्रदायिक सद्भाव बिगड़ने के कारण देश में माहौल चिंताजनक है। गहलोत ने जयपुर में एक कार्यक्रम के दौरान एक बहुप्रतीक्षित एलिवेटेड रोड का गुरुवार शाम को उद्घाटन किया। उन्होंने इसका नाम बदलकर भारत जोड़ो सेतु रखा। अंबेडकर सर्किल के पास एलआईसी बिल्डिंग को अजमेर रोड से जोड़ने वाली 2.8 किलोमीटर लंबी इस सड़क को पहले सोडाला एलिवेटेड रोड के नाम से जाना जाता था। परंपरा और तिथि के हिसाब से हर साल दीपावली के अगले दिन गोवर्धन पूजा और अन्नकूट महोत्सव मनाते हैं। इस दिन भगवान को कई तरह के व्यंजनों का भोग लगाया जाता है। इस साल दीपावली के अगले दिन गोवर्धन पूजा नहीं होगी क्योंकि खंडग्रास सूर्य ग्रहण है। कार्तिक कृष्ण चतुर्दशी युक्त प्रदोष व्यापनी अमावस्या पर 24 अक्टूबर को दीपावली मनाई जाएगी। शाम को लक्ष्मी जी की पूजा होगी। इसके अगले दिन खंडग्रास सूर्य ग्रहण के चलते दीपावली के गोवर्धन पूजा नहीं हो सकेगी। युवक जोधपुर में बनाड़ रोड पर सारण नगर ओवरब्रिज के नीचे एक युवक जाली नोट देकर मौसमी खरीदने लगा, लेकिन ठेला चालक और उसके दो साथियों ने सजगता दिखाते हुए युवक को पकड़ लिया और पुलिस के हवाले कर दिया। नोडल पुलिस स्टेशन सरदारपुरा ने आरोपी को गिरफ्तार कर दो दो सौ के पाँच और सौ का एक जाली नोट जब्त किया है। थानाधिकारी सोमकरण ने बताया कि बाप थाना के अंतर्गत खिदरत गांव हाल ही में माता का थान में शिक्षक कॉलोनी के रिचपाल मांझू को गिरफ्तार किया गया है। पूर्व मुख्यमंत्री vasundhararaje के bikaner दौरे को देखते हुए bikaner से लेकर जयपुर तक सियासत गरमाई हुई है। राज्य के दौरे की रूपरेखा और भाटी की भाजपा में वापसी के मामले में प्रदेश संगठन ने दूरी बना रखी है। राज्य के राष्ट्रीय महामंत्री व प्रदेश प्रभारी अरुण सिंह से बातचीत के बाद ही bikaner का प्लान बनाया है। दरअसल वर्तमान में प्रदेश नेतृत्व से राज्य का छत्तीसवां आंकड़ा है, इसलिए राज्य का मामला दिल्ली पहुँचा है। वहीं से भाटी की वापसी की हरी झंडी मिली है। जोधपुर जिले में टीबी की बीमारी से लड़ रहे मरीजों को अब दवाइयों के साथ न्यूट्रिशनल फूड निःशुल्क मिलेगा। Rotary club of Jodhpur Garima के पदाधिकारियों ने इस टास्क को पूरा करने की जिम्मेवारी ली है। क्लब के अध्यक्ष टीना लड्डा ने बताया कि क्लब पदाधिकारियों ने टीबी मरीजों का न्यूट्रिशनल फूड उपलब्ध कराने का संकल्प लिया है। इसके लिए पाबूपुरा गाँव के तेईस टीबी मरीजों को हर माह न्यूट्रिशनल फूड के किट उपलब्ध कराए जाएँगे। ये अभियान अगले छह माह तक चलेगा।
पाँच वर्ष तक आयु के बच्चों को डायरिया और कुपोषण के प्रकोप से बचाने के लिए दस नियंत्रण पखवाड़े का आगाज शुक्रवार से होगा। जिला अस्पताल, सीएससी, पीएससी, यूपीएससी व आंगनबाड़ी केंद्र स्तर में स्थापित ओआरएस व जिंक कॉर्नर का जनप्रतिनिधि व अधिकारी शुभारंभ करेंगे। bikaner सीएमएचओ डॉक्टर मोहम्मद अबरार पंवार ने बताया कि अभियान के दौरान 21 अक्टूबर तक आशा सहयोगिनियां प्रतिदिन पाँच वर्ष आयु तक के बच्चों वाले घरों में जाकर ओआरएस का पैकेट बांटेंगी। आशा को प्रति पैकेट एक रुपये की प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। वर्ष 1971 के भारत पाक युद्ध के दौरान विश्व प्रसिद्ध लोंगेवाला की लड़ाई के अपनी बहादुरी के दम पर दुश्मन के सैनिकों पर काल बन टूट पड़ने वाले बीएसएफ के जांबाज भैरव सिंह की तबीयत नासाज चल रही है। उन्हें दुआओं की दरकार है। सीने में दर्द व इन्फेक्शन के कारण वे सात दिन से जोधपुर एम्स में भर्ती हैं। अस्सी वर्षीय भैरव सिंह के बारे में डॉक्टरों का कहना है कि इन्फेक्शन कम होने से तीन से पाँच दिन और लग सकते हैं। अब उन्हें आईसीयू में शिफ्ट किया जा रहा है। लोंगेवाला पर बनी फिल्म बॉर्डर में सुनील शेट्टी ने भैरव सिंह का किरदार निभाया था। फिल्म में उन्हें शहीद दर्शाया गया था। राजस्थान में ओबीसी आरक्षण को लेकर अब आरएलपी भी मैदान में उतर आई है। सांसद हनुमान बेनीवाल ने ट्वीट के जरिए कहा कि राजस्थान सरकार ने समय रहते ओबीसी आरक्षण में व्याप्त विसंगतियों को दूर नहीं किया तो आरएलपी बड़ा आंदोलन करेगी। बेनीवाल ने कहा कि हाल ही में राजधानी जयपुर में ओबीसी वर्ग के युवाओं के आंदोलन के दौरान मुख्यमंत्री के प्रमुख सचिव से हुई वार्ता के बाद राजस्थान सरकार ने 48 घंटे में सकारात्मक हल निकालने का वादा किया था। इस आंदोलन में सत्ता पक्ष के विधायक और नेता भी सम्मिलित थे। जोधपुर में जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय में राष्ट्रीय सेवा योजना के तहत पूर्व गणतंत्र दिवस परेड के लिए चयन शिविर का आयोजन किया गया। शिविर में राज्य राष्ट्रीय सेवा अधिकारी डॉक्टर धर्मेंद्र सिंह चाहर व क्षेत्रीय निदेशालय राष्ट्रीय सेवा योजना के युवा अधिकारी श्रवण कटारिया और विश्वविद्यालय व संबंधित महाविद्यालय के स्वयंसेवकों ने भाग लिया। राष्ट्रीय सेवा योजना के समन्वयक प्रोफेसर प्रवीण गहलोत ने बताया कि पूर्व गणतंत्र दिवस परेड में सत्तर स्वयंसेवकों को शारीरिक क्षमता की दक्षता हेतु दौड़ व परेड करवाई गई। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।